गुड इवनिंग, आप सभी को नमस्कार। Human rights council यानी यूएन का संस्था है या संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार परिषद ने पहली बार एक ऐसा प्रस्ताव पारित किया है जो कि intersex peoples के अधिकारों की रक्षा करेगा। अब यहाँ पे intersex people, इसको हिंदी में बोलते हैं अंतरलिंगी या उभयलिंगी भी बोलते हैं, और इंटरसेक्स हिंदी में भी एक्सेप्टेबल है, लिखा जाता है इंटरसेक्स, लेकिन अगर हिंदी में वर्ड इसका अगर देखेंगे तो उभयलिंगी या अंतरलिंगी बोलते हैं। और यह ट्रांसजेंडर से अलग है, कंफ्यूज नहीं होंगे, है ना। तो इनका पहली बार इनके अधिकारों की रक्षा के लिए यूएन संयुक्त राष्ट्र परिषद ने रिजोल्यूशन पारित कर दिया है, यानी प्रस्ताव पारित कर दिया है, और इसे ग्राउंड ब्रेकिंग बताया जा रहा है मानव अधिकार के क्षेत्र में। अब हम लोग इसमें समझेंगे सबसे पहले कि intersex people क्या होते हैं, यानी उभयलिंगी आदमी क्या होते हैं, है ना, और यह ट्रांसजेंडर से अलग क्यों होता है, यह रिजोल्यूशन क्यों पारित किया, किसने इनिशिएट किया और इस रिजोल्यूशन में क्या क्या बताया गया है। यहां तो आप समझ गए कि उनके अधिकारों की रक्षा के लिए तो उनके साथ क्या क्या समाज में होता है। चूंकि यूएन का अगर डाटा देखें तो पूरे विश्व में लगभग 1.7% जो पीपल्स है वह इस तरह से बॉर्न होते हैं, यानी intersex people के रूप में बॉर्न होते हैं। चलिए शुरू करते हैं न्यूज, लेकिन उससे पहले अगर आप नए हैं और इसको देख रहे हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए, क्यों ये चर्चा में है। 4 अप्रैल 2024 को UN human rights council, संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार परिषद काउंसिल, इन्होंने एक रिजोल्यूशन एडॉप्ट किया जिसका काम क्या था कि किसके लिए, चूंकि राइट ऑफ intersex people के प्रोटेक्ट के लिए, यानी इनके अधिकार की सुरक्षा के लिए पास किया गया। यह पहली बार ऐसा इनिशिएटिव है, पहल है विश्व में। अब आपको पता होगा कि कोई भी Current Affairs में अगर फर्स्ट ईवर अगर कोई चीज होता है पहली बार, तो वह हमेशा Current Affairs ही होता है। क्लियर। तो इसको लैंडमार्क मूवमेंट बताया जा रहा है ह्यूमन राइट्स के क्षेत्र में। क्लियर। यह रिजोल्यूशन इनिशिएट किया है Finland, South Africa, Chile and Australia. Australia में सबसे ज्यादा यह intersex peoples जन्म लेते हैं, तो यह एक पीटी के लिए इंपॉर्टेंट हो गया, सबसे ज्यादा। इसको सपोर्ट किया है 24 कंट्री ने, 23 कंट्री इससे एब्सेंट हुए हैं, भाग ही नहीं लिए हैं, और कोई इसको 9 में वोट नहीं दिया है, यानी कोई इसके अगेंस्ट में वोट नहीं दिया है।
क्लियर। अब हम आते हैं, चूंकि यह तो न्यूज हो गया कि यह ऐसा इनिशिएटिव है कि इंटरसेक्स यानी उभयलिंगी या अंतरालिंगी भी बोलते हैं पीपल के सुरक्षा के लिए। अब हम थोड़ा सा समझते हैं कि क्या होता है इंटरसेक्स पीपल्स और यह कैसे डिफरेंट होते हैं ट्रांसजेंडर से। ध्यान से समझिएगा। उसके बाद में देखेंगे कि इनके साथ क्या क्या दुर्व्यवहार किया जाता है। उसके बाद में देखेंगे कि रिजोल्यूशन में क्या पारित किया गया है। क्लियर। चलिए सबसे देखिए intersex people यानी उभयलिंगी पीपल, नाम से ही पता चलता है उभयलिंगी पीपल। देखिए अभी जो हम जिस समाज में रह रहे हैं वह बाइनरी सिस्टम है, या तो मेल या फीमेल, दो ही होते हैं। अच्छा, अब इसमें क्या होता है, जो अगर मेल बच्चे पैदा होते हैं तो उनमें मेल सारा कैरेक्टर होता है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन उस तरह होता है, हार्मोनल पैटर्न उस तरह होते हैं, क्रोमोसोमल की बात करें तो XY इस तरह होते हैं, फीमेल में XX होते हैं, है ना। अब यह अगर मेल पैदा हुआ है तो फीमेल के तरफ अट्रैक्ट होगा, यानी मेल के कैरेक्टर होगा इसके पास। लेकिन अगर मेल है लेकिन इसमें इंटरसेक्स में क्या होता है, सेक्स कैरेक्टर जो उनका होता है, जैसे सेक्सुअल एनाटॉमी, उनका शरीर, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, प्रजनन अंग, हार्मोनल पैटर्न या क्रोमोसोमल पैटर्न, यह बाइनरी में फिट ही नहीं होता है। ध्यान से समझिएगा, यानी वो बॉर्न होते हैं तो मेल भी नहीं होते हैं, फीमेल भी नहीं होते। यानी कई बार होता है उनका बॉडी मेल का होगा और रिप्रोडक्टिव ऑर्गन फीमेल का होगा। उनका कई बार बॉडी फीमेल का होगा, हार्मोनल क्रोमोसोमल पैटर्न उनका मेल का होगा। यानी यह दो जो बाइनरी सिस्टम है हमारे समाज में, इसमें फिट ही नहीं होते हैं वो, ऐसा वो पैदा ही नहीं होते हैं। इसलिए इन्हें उभय लिंगी भी किया जाता, कोई लिंग ही नहीं है इनके पास, कोई जेंडर ही नहीं है। यह इंटरसेक्स हो गया, यानी उनका जेंडर, कोई जेंडर आइडेंटिटी ही नहीं होता है। कुछ पार्ट उनके मेल के होते हैं, कुछ फीमेल का होते हैं, है ना। इस तरह यूएन का ऐसा एस्टिमेट है कि 1.7% जो बेबी है वह बॉर्न होते हैं इंटरसेक्स, इसमें से सबसे ज्यादा Australia में होता है। चलिए अब ये समझ गए। अब यह कैसे ट्रांसजेंडर से अलग है। ट्रांसजेंडर में क्या होता है, उनके पास एक अस्पष्ट बॉडी होता है, यानी अगर मेल है तो मेल वाली बॉडी होगा, फीमेल है तो फीमेल वाली बॉडी होगा, अस्पष्ट बॉडी होता है, क्लियर। लेकिन वह पर्सन के जेंडर आइडेंटिटी से मैच नहीं खाते हैं, यानी अगर मेल का है तो मेल का जो भी कैरेक्टर होगा उनके पास होगा, लेकिन जो मेल का ट्रेट होता है उनसे वह मेल नहीं खाएंगे, वह फीमेल की तरह होगा। यानी बॉडी मेल का है लेकिन सारा काम फीमेल की तरह होगा। बात आ रहा है समझ में? तो यार this is the difference between intersex peoples and transgender peoples, तो कंफ्यूज नहीं होंगे। तो इंटरसेक्स के लिए तो बहुत सारी चीजें हमारा सुप्रीम कोर्ट ने भी बहुत सारे जजमेंट है, है ना।
लेकिन इंटरसेक्स इंटरनेशनल लेवल पर यानी यूएन लेवल पर भी इनके लिए बहुत सारे काम किए जा रहे हैं, लेकिन इनके लिए पहली बार यूएन लेवल पे काम किया गया इंटरसेक्स उभयलिंगी पीपल। आया बात समझ में? यानी यह जो जन्म लेते हैं वह बाइनरी में फिट ही नहीं होते हैं, या मेल ना ही जन्म लेते हैं ना ही फीमेल जन्म लेते हैं। जबकि ट्रांसजेंडर क्या होता है, या तो मेल होते हैं या फीमेल होते हैं, लेकिन उनका जो जेंडर आइडेंटिटी है, उनका जो ट्रेट है, उनका जो गुण है जिसमें वह पैदा होते हैं, उससे मेल नहीं खाते। अगर मेल पैदा हुए तो मेल वाली कोई कैरेक्टर नहीं होगा, फीमेल पैदा होते हैं तो फीमेल वाला कोई, लेकिन इनके पास एक स्पष्ट बॉडी होता है लिंग का, है ना, लेकिन इनके पास वह नहीं होता। This is the difference between intersex and transgender peoples. Clear? अब हम आते हैं कि इनके साथ इशू क्या होता है। अब इनके साथ बहुत सारे ह्यूमन राइट्स का वायलेशन, मानवाधिकार के रूप में इनका वायलेशन होता है, क्योंकि इनका फिजिकल कैरेक्टर देख, क्योंकि ये मेल हैं लेकिन कुछ चीजें हैं मेल की हैं, कुछ चीजें हैं फीमेल की है, है ना। तो इनको एक स्टीरियोटाइप माना जाता है, एक धब्बा माना जाता है समाज के लिए। और दूसरी बात कि इनके लिए डिसऑर्डर, इनको एक बीमार माना जाता है। और इनके साथ कई बार होता है कि बचपन में इनको मार दिया जाता है। जैसे बचपन में पैदा लिया बच्चा और वह इंटरसेक्स है तो उनको Infanticide यानी बचपन में ही उनको मार दिया जाता है। उनको ज़बरदस्ती मेडिकल इंटरवेंशन कराना पड़ता है, ऑपरेशन वगैरह, बहुत तरह के उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन होता है और उनका कोई लीगल रिकॉग्निशन नहीं होता। लेकिन अब होगा, चूंकि यूएन ने प्रस्ताव पारित कर दिया और सारे स्टेट से यह आग्रह किया गया कि वो अभी इस चीज़ पे ध्यान दें। क्लियर? अब इस रिजोल्यूशन में क्या कहा गया है, रिजोल्यूशन याद रखिएगा 55th यानी 55वां सेशन जो United Nation Human Rights Council का हुआ उसमें यह पारित किया गया। इसमें बोला गया है कि भैया आप डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव को रोकिए, उनके साथ जो हिंसा हो रहा है उनको रोकिए, उनके साथ जो बहुत हार्मफुल प्रैक्टिस होते हैं उनको रोकिए, है ना, उनके सेक्स कैरेक्टर को लेकर जो किया जाता है उनको रोकिए, उनका रूट कॉज है उसको एड्रेस कीजिए, उसको मॉनिटर कीजिए intersex people के लिए, है ना, और फिजिकल मेंटल हेल्थ पे उनको ध्यान दीजिए। ये सारे चीज स्टेट को ऐसा यूएन के तरफ से पारित किया गया है। Clear? So this is all about the news. और इसका पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल है TiwariGeneralStudy, वहां से आपको मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा, देख लीजिएगा और उसको भी ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर अपने दोस्तों में जरूर कीजिएगा। So thank you, have a good day and happy learning. Thank you very much.